नमस्कार, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का टर्वित alok ऑनलाइन इंस्टीट्यूट में। आज मैं आप सभी के सामने अफ्रीका से लाए गए चीते एवं कूनो नेशनल पार्क के बारे में महत्वपूर्ण जानकारी लेकर उपस्थित हूँ। सबसे पहले बात करते हैं अफ्रीकन चीते की। तो 17 सितंबर को प्रधानमंत्री मोदी के जन्मदिवस पर आठ अफ्रीकी चीते भारत में लाए गए हैं, जिसमें से पाँच मादा चीते हैं जबकि तीन नर चीते हैं। इन चीतों को मध्य प्रदेश के कूनो नेशनल पार्क में प्रधानमंत्री मोदी ने छोड़ा है। अगर बात करते हैं हम विश्व भर में चीतों की प्रजातियों की, तो विश्व भर में चीतों की दो प्रजातियाँ हैं। एक अफ्रीकन चीता जो अफ्रीका के कई सारे देशों में पाया जाता है और दूसरा एशियाई चीता जो ईरान के क्षेत्र में पाया जाता है। भारत में इसके पहले भी क्या कभी चीते थे? तो भारत में अंतिम चीता उन्नीस में देखा गया था छत्तीसगढ़ के क्षेत्र में, और उसके बाद जब कोई चीता नहीं देखा गया तो उन्नीस सौ बावन में चीतों को भारत से विलुप्त मान लिया गया और इन्हें आईयूसीएन की रेड डाटा सूची में शामिल कर दिया गया। तो भारत में इन चीतों को लाए जाने का एक उद्देश्य ये भी है कि भारत में जैव विविधता के क्षेत्र में कार्य करना, जैव विविधता के क्षेत्र में कार्य करना, साथ ही साथ भारत से जो प्रजातियाँ विलुप्त हो गई हैं उन प्रजातियों को फिर से भारत में लाना। अगर पूरे दुनिया भर में बात करते हैं तो बिग कैट यानी बड़ी बिल्ली की आठ प्रजातियाँ होती हैं, जिनमें से वर्तमान में भारत में पाँच प्रजातियाँ पाई जाती हैं। ये पाँच प्रजातियाँ कौन सी हैं? ये पाँच प्रजातियाँ आपकी स्क्रीन पर हैं। इन पाँच प्रजातियों को आप देख सकते हैं। चीता है, ध्रुवीय तेंदुआ है, एशियाई शेर है, तेंदुआ है और रॉयल बंगाल टाइगर जो कि भारत का राजकीय पशु है। सबसे पहले अगर हम बात करते हैं एशियाई शेर, तो एशियाई शेर या हम बात करते हैं कि सर इनमें बेसिकली डिफरेंस क्या होते हैं, तो मुख्य रूप से इनमें जो डिफरेंस होता है, इनमें डिफरेंस होता है इनकी त्वचा के आधार पर इनमें डिफरेंस किया जा सकता है, त्वचा के आधार पर इनको वर्गीकृत किया जा सकता है। जैसे अगर हम सबसे पहले एशियाई शेर की बात करते हैं तो एशियाई शेर की जो मुख्य विशेषता होती है इसके गले में बालों का होना। इसके गले में बहुत भयानक रूप से बाल होते हैं। और अगर हम एशियाई शेर की बात करते हैं तो गुजरात के जूनागढ़ ज़िले में स्थित गिर राष्ट्रीय उद्यान में पाए जाते हैं। उसके बाद अगर हम चीते की बात करते हैं तो चीते के शरीर पर चित्तीदार चित्तीदार कुछ इस प्रकार से ब्लैक ब्लैक डॉट होते हैं। साथ ही साथ आँखों के पास में, आँखों के पास में इसके क्या होते हैं, लाइन बनी होती है, अगर आपको दिख रहा हो इस प्रकार से। उसके बाद अगर हम रॉयल बंगाल टाइगर के बारे में बात करते हैं तो इसका रंग हल्का गोल्डन सा होता है, साथ ही साथ ब्लैक कलर की धारियाँ बनी होती हैं। देखिएगा विषय का अंतर यहाँ पर धब्बे नुमा आकृति है इसके शरीर पर, जबकि यहाँ पर लाइनें हैं, ब्लैक ब्लैक लाइनें।
उसके बाद अगर तेंदुआ की बात करते हैं तो तेंदुआ के शरीर पर भी क्या होते हैं, धब्बे होते हैं, लेकिन इसका धब्बा जो होता है, इस पर जो स्पॉट होते हैं वो अपेक्षाकृत बड़े होते हैं, जबकि चीते के शरीर पर जो होते हैं वो अपेक्षाकृत क्या होते हैं, छोटे होते हैं। अगर हम बात करते हैं ध्रुवीय तेंदुआ की, तो ध्रुवीय तेंदुआ की जो आँखें होती हैं वो गोल्डन होती हैं, साथ ही साथ इसका जो रंग होता है वो हल्का सा ग्रे होता है, हम कह सकते हैं ग्रे कहिएगा या हल्का सा सफेद रंग का ये होता है, ठीक है। तो ये बेसिकली जो बिग कैट हैं, भारत में पाँच प्रजातियाँ हैं, तो इनके बारे में एक ये इंट्रोडक्शन था जिसको आपने समझा। अब अगर हम बात करते हैं कूनो नेशनल पार्क, तो कूनो नेशनल पार्क जो है वो मध्य प्रदेश में स्थित है। मध्य प्रदेश में चंबल की सहायक नदी प्रवाहित होती है जिसका नाम है कूनो, और कूनो के नाम पर ही इस अभ्यारण्य का नाम कूनो रखा गया। आपको मैं बताना चाहता हूँ कि सबसे पहले 1981 में कूनो को वन्यजीव अभ्यारण्य के तौर पर स्थापित किया गया। तो वर्तमान में कूनो राष्ट्रीय पार्क है, साथ ही साथ टाइगरों के संरक्षण के लिए एक महत्वपूर्ण स्थान भी है। मध्य प्रदेश राज्य एक ऐसा राज्य है जहाँ पर सर्वाधिक टाइगर पाए जाने के कारण इसे टाइगर स्टेट के नाम से, टाइगर राज्य के नाम से जाना जाता है, और साथ ही साथ अफ्रीकी चीते आने के कारण इसे अब चीता स्टेट के नाम से भी जाना जाता है। कमेंट बॉक्स में मुझे जरूर बताइएगा कि वर्तमान में भारत में कितने राष्ट्रीय पार्क हैं और कितने वन्यजीव अभ्यारण्य हैं, और साथ ही साथ जो सफेद बाघ होता है वह भारत में कहाँ पाया जाता है। सफेद बाघ भी बाघ की प्रजाति का ही है, लेकिन उसका जो रंग होता है वो सफेद होता है। तो ये है बिग कैट की पाँच प्रजातियाँ और साथ ही साथ कूनो नेशनल पार्क के बारे में एक महत्वपूर्ण जानकारी। उम्मीद करता हूँ कि जो जानकारी मेरे द्वारा आपको दी गई है वो आपको पसंद आई होगी और आप इस वीडियो को लाइक करेंगे और शेयर करेंगे। धन्यवाद।